क्लास 9 दे स्टुडेंट का आज ये इन क्लास है लीनियर इक्रिशन मैंने लीनियर इक्रिशन का सेलेक्शन क्यों किया देखो लीनियर इक्रिशन का सेलेक्शन करड़ी की पीछे कारण यह है कि क्लास 9 में आप 5 मार्क्स के लिए इसको पढ़ते हो क्लास 10 में भी आप इसको 5 marks के लिए पढ़ते हो, 11 में भी आप इसको 5 को 8 marks के लिए पढ़ते हो tends 12 wszht के लिए इसको 5 marks के लिए परते हो यह जो आपका total हरे 1 class में 55 marks है यह marks आपको linear equation दिलाए क्लास 9 में हमें स्टार्ट करते हैं linear equation in 2 variable क्लास 7 में हमने पढ़ा था linear equation in 1 variable तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे linear equation in 2 variable ओके तो अब हम आगे बढ़ते हैं देखो general formula of linear equation general equation of linear equation general form general form of linear equation क्या हम प्यामबाब करते हैं ax plus b is equal to 0 और ax plus by plus c is equal to 0 यह आपका linear equation in 1 variable है क्योंकि यहाँ पे यह आपका x है वो क्या है variable है और a और b यह दोनों आपका है real number तो class 7 में 6 में हमने यह पढ़ा था x plus b is equal to 0 यह लिनियर जो वर्ड है इसका मतलब होता है degree 1 क्या होता है linear का मतलब degree 1 याणि कि अगर x है x is equal to 5 है तो यह linear है one variable है और अगर हम बात करें 5x plus 6 is equal to 0 है तो भी x के power में degree क्या है one है तो यह linear है लेकिन इसका क्या है question in one variable यह क्या हमारा one variable यह है हमारा one variable जहाँ पे केवल x है वर्येबल और a और b यह यह दोनों है हमारे real numbers यहाँ पे जो a और b मैं बता रहा था वो क्या हमारा real number अब हम बात खुरते है linear equation in two variable यहाँ भी आप देखो x का power क्या है one y का क्या है one और यह equal का sign यह जो equal का sign है वो बताता है कि यह equation है अगर यह equal ना होता तो हम इसे polynomial दोते है क्या होते हैं polynomial तो यहाँ पे यह equal का sign बताता है कि this is an equation and the general form of linear equation in two variable into variable यह दिया हुआ है आपका general equation general form of linear equation into variable यहाँ पे x और y आपका variable है a, b, n, c, r real numbers आपको लगेगा यह real number क्या है देखो अभी तक आपने जितने भी numbers पढ़े है चाहे वो natural number है old number है integers है fractional number है rational numbers है irrational numbers है यह सारे के सारे number क्या है real number है और जब मैं आपको number system का class होंगा तो ज़्यादा deep में आपको बताऊंगा मैं rational rational के behaviors के बारे में तो यहाँ आप जांजाब यह है हमारा real number clear हुआ आपको what it? अब देखो यहाँ और बात घ्यान रखना कि a is not equal to 0 and b is not equal to 0 बहिए ऐसा क्यों a is not equal to 0 and b is not equal to 0 क्यों? किसलिए? क्योंकि अगर आपके a is equal to 0 होगा यह तो one variable हो गया ना अगर यह b is equal to 0 होगा तो भी यह one variable हो जाएगा क्योंकि यह part 0 हो जाएगा इसलिए यह limitations है a is equal to a is not equal to 0 and b is not equal to 0 तो यह है हमारा linear equation in two variables प्लास 9 में हम स्कार्ट करते हैं तो इसके आगे और पी हम बताएं दे कि किस तरह से और बाकी numbers change होगा तो आप सबसे पहले जाएगे एक बार हम छोटा सा रिख्याप लेते हैं linear का मतलब होता है जिसका degree हो 1 एक आपको छोटा सा example देता हूं है x के उपर power degree क्या है आप अगर बोलोगे तो पता चले गया 3 दिख रहा है तो 3 है इस तरह के polynomial को हम क्यूबिक बोलेगे अगर आपको मैं बोलू x square y यहाँ degree क्या है यहाँ पे degree बच्चे confuse होके तूब बोलते हैं लेकिन यहाँ degree क्या है 3 है तो ख्राम लगना कि यहाँ पर power form क्या करते है add कर देते हैं और अगर हम x cube plus x square plus x plus 1 इस तरह को equation लेंगे तो यह cubic polynomial है अगर मैंने equal to 0 ना लिखा तो यह क्या होगा cubic polynomial जिसके power 3 हो और अगर मैंने इसको delete या इसको मैंने मिटा दिया तो यहाँ क्या होगा x square plus x plus 1 तो यह क्या होगा quadratic polynomial equal to 0 नहीं है तो इसलिए इसे हम क्या बोलेगे quadratic polynomial अगर x to the power 4 है तो यहाँ पी से हम क्या बोलेगे हम इस polynomial को बोलेगे by quadratic by quadratic polynomial लेकिन हम लोग आज बात करने वाले है linear equation in two variables के बारे में तो आपको जो इसके दिख रहा है जो जो point लिखना है video pause करके आप इस चीज को लिख लो अपी copy में ठीक है सबसे important चीज यही है general form of linear equation in two variables equation हम इसा ध्यान रपना बिने political sign के equation नहीं हो सकता है equation के लिए left hand side and right hand side are separated by equal sign अब हम बात करेंगे सबसे पहले तो यह देखेंगे कि क्या यह linear equation है आपको लग रहा है इसके linear equation की property आपको लग रहा है यहाँ पे 5 है जब कि मैंने आपको बोला था ax plus by plus c is equal to 0 अगर आप इस equation को इससे compare करते हो आपके पास x के साथ यहाँ कोई efficient x के आगे कोई number जो भी आता है plus या minus में उसे हम कहते है coefficient तो यहाँ पे अगर हम इस equation को इससे compare करें तो अब सबसे पहले हमें इसको बनाना होगा general form की communication x plus y minus 5 is equal to 0 आप compare करो a का value क्या है 1, b का value क्या है 1 और c का value क्या है minus 5 और यह 1, 1 और minus 5 यह बता रहे है that this is the linear equation तो बखे को का sign की यह linear equation है similarly अगर हम इसके साथ compare करेंगे तो यहाँ भी हम देखेंगे a का value होगा 1 b का होगा 2 और c का minus 6 यह भी linear equation और यहाँ अगर हम देखेंगे सबसे पहले हम इसको करने x plus 2y minus 6 is equal to 0 और यहाँ पर हम क्या देखेंगे a का value होगा 1 b का 2 और c का होगा minus 6 यहाँ भी करते हम x minus y को चाहें टो लिख सकते हैं plus minus y और यहाँ लिख सकते हम plus minus 5 is equal to 0 लिख सकते हैं यहाँ पर अगर हम तो हम पर अलकरें तो a होगा 1 b होगा minus 1 और c होगा minus 5 यह तीनों का तीनों equation हमारा linear equation in 2 variable है अगर ऐसा तो ही स्वक्ष्चन हो 2x by 3 plus 4x by 6 और is equal to 1 है मालो यह equation है तो क्या यह linear equation है तो हम इसे सबसे पहले एक आसान तरीका बताता हूं denominator देखो क्या है 3 है और 6 है तो हम यहाँ इस denominator का LCM लेंगे क्या करेंगे हम LCM और बीनों इनीटर्स बीनों इनीटर्स हम यहाँ LCM लेंगे denominator का तो क्या उज़एगा 3 और 6 का LCM 3 से 1 2 और यह उज़एड़ा 3 इंटू 1 इंटू 2 6 आएका हमारा 6 अब इस पूरे के पूरे equation को हम 6 से multiply करेंगे यहाँ जब 6 से आप प्रिप्लाई करोगे पहले तो 3 से कटेगा 6 2 जाए 2 2 जा 4X 6 से 6 कटेगा 1 जाए 1 4 जा 4X और 1 जो है तो 6 से multiply होगा तो आएगा 6 और किसे भी हम चाहे तो लेख सकते है 4X प्लस 4X माइनस 6 इंटू 0 यह भी क्या है linear equation in 2 variable तो आप linear equation in 2 variable को आपको पहचानना आ गया Got it? तो आप इसको देख हो कि हम पहले यह जान जाए कि जहां कहीं भी आपके पास X हो और Y हो तो variable हो equal का sign है और सारे के सारे number real है तो real number का मतला बगर root में भी होना 2 तो वो irrational होता है और वो real है rational number irrational number सारे numbers तो real है ठीक है प्लीज note it down चलिए अब हम एक बश्किन तब दो सबसे पहले आपको बताना है मुझे यह linear regression into variable है तो हमें देख रहा है X Y is equal to 5 X plus 2Y is equal to 5 यह linear regression into variable है हमें इसना solution लेना है linear में X और Y का value लेना है एक बात बताओ आप कभी भी एक equations given हो एवन एक equation given है और दो variable का है तो इसका answer आपसे निकलेगा विल्कुल भी कोई unique solution नहीं होगा अगर मैं आपको यह कहूँ कि एक मोहित ने एक table कडिदा है और उस एक table के साथ जब वो 100 रुपे देता है दुकान वाले को तो दुकान वाला table के साथ आप उसको 50 रुपे लोटा देता है यहनि कि उस table का गाम कितना होगा 50 रुपेस यह होगा लेकिन अगर मैं यह कहूँ कि मोहित ने 100 रुपे दिया और 100 रुपे में एक pencil और एक paint खरीदा तो इस paint और pencil का क्या price होगा तो आप आप नहीं बता पाओगे कोई एक answer नहीं दो जैसे देखो मैं अगर यह कहता हूँ कि एक pencil और एक paint की कीमत अगर 100 है तो यह अगर pencil की कीमत एक रुपे है तो paint की कीमत क्या होगी 99 रुपेस और यह सही है अगर इसकी कीमत 2 रुपे होगी और इसकी कीमत क्या हो थी 98 यह भी सही है अगर इसकी कीमत 10 रुपे होती ही तो इसकी कीमत क्या होती 99 रुपेस और यह भी सही है तो इस तरह से हम देखते हैं कि कभी вторि 10 एक equation में अगर 2 variance कम एप और नहीं संगे तो उसका यूनीक सॉलूशन यह infinite number of solutions तो अब हम क्या करना है हमें यह को infinite number of solutions मिलने वादा है उसको आमें लिखना है उसको हमें lockdown करना है तो वोल करने के लिए मैं आपको बता रहा हूं सबसे पहला काम है इस equation में हम एक variable को dependent quantity बनाईगे और एक को independent dependent का मतलब होता है जिस quantity का value depend करें दूसरे quantity के इसको साथ साथ औरत में हम यह करेंगे कि किसी एक को हम क्या करते हैं अलग रखा जैसे x को हमने अकेला रखा और यह जो 2y है उसको हमने right hand side में बेज दिया तो यह हो गया 5-2y यह हो गया हमारा एक subject बना दिये जिसको हमने बाहर लिया है x को और दूसरा 5-2y यह एक अलग पार्ट हो गया यह को हमने बनाया है वो इस equation से बनाया है आपको अगर रखता है जिससल x के बजाए अगर हम y को अके लिए रखते तो आप रख सकते थे बिल्कुल आराम से और इस x को कहते हैं dependent जबकि देख करके हमें लग रहा आता कि x अखेला है और यह subject है और यह बिल्कुल साथ उत्रा है लेकिन यह दिकर आता कि यह complex form में दिया हो गया लेकिन हम इसको कहते है independent और इसमें हम क्या करते हैं y का अलग अलग value लेते हैं हम इसमें क्या करते हैं y के अलग-अलग values लेते हैं जैसे आप अलग-अलग y का values ले सकते हो एक बहुत simple और इसा लेना चाहिए value हमें लेना चाहिए y का value 0 यानि कि अगर हमने y का value 0 दिया तो x का value क्या over 5 minus 2 into 0 यहीं कि 5 minus 0 यहीं 5 एक्स का value क्या होगा 5 कब जब y का value 0 यहां पे y के 0 के बदले हम कोई और value ले सकते हैं अब कोई और value लेने के लिए क्या करेंगे एक और भी चीजा प्याद रगना कि y का value ऐसा रोग जैसे कि आपको answer मिले वह whole number में मिले इंटीजर में मिले और fractional number में ना मिले वो fractional number ना मिले तो यहां क्या करेंगे कितका लोग है तीन values अगर आप इसके बाद वाले वीडियो देखो गे तो मैं आपको दो value लेने का तरीका बताऊंगा और वो दोनों value से यह बिल्कुल exact point मिलेगा लेकिन अभी आप class 9 में हो तो मैं आपको कहूंगा कि हमेशा आप समसे कम तीन value निकालतों यह तीन value के पीछे मेरा funda क्या है अगर हम यह दो point लेंगे और इन दोनों point से आप लाइन ड्रॉ करेंगे तो यह हमिसा दोनों point से एक line तो रह हो ही जाएगा लाइन के last में एरो जदू बना तो यह तो हमिसा line रह हो जाएगा लेकिन अगर माल किया कि हमने 3 point किया है तो यह confirm करता है कि यह 3 point एक line में है यानि कि हमारे 3 values correct है अगर यह 3 point एक line पे lie कर रहा है it means linear points है तो हमें यह पता चलता है कि यह जो हमने point किया है वह बिल्कुल correct है अगर यह 3 के बज़या ऐसा होगा कोई point यहां होता तो हमें यह पता चलता है यह जो तीनों point है हमने जो लिया उसमें जरूर कहीं error है कहीं point हमने गलत value assume किया है तो इस वज़ए से theorem calculation को revise कर सकते हैं तो मैं आपको बताऊं कम से कम इतने value लेने है तीन value दो value हमने ले लिया एक और value हम लेते है y is equal to 2 तो x का value क्या होगा 5-2y यही 5-2 into 2 it means x का value जो है आपके पास आ रहा है क्या 5-4 1 तो आप देखो यहां पे यह की x का value अलग अलग ती different values आया y के different चौन से y independent था यही आप सोच सकते थे y का value और निखा गया थे x का value जो x का dependent है अब पता चला इसको dependent क्यूं कह रहा है क्योंकि हमने जिसको independent value लेना था उसका हमने खुद से assume किया और जो result आया वो dependent का है x का लेकि एक और बात बताओं आप यह जरूर काम रहा है क्योंकि हमारे cc के table में जो है वो केवल x, y और यही तब का column दिया रहता है पर मैं चाहूंगा कि आप इसको एक और column बनाओ जिसको हम कहते है ordered pair तो मैं कहता हूं कि हमिलसा यह जो आपका ordered pair है x और y दोनों के values है उसके लिए भी आप ए column जरूर बनाओ आपका समय बचेगा और आप ज्यादा accurate होगा तो आप लिएक condition में x का value क्या है 5 कब x का value 5 है तो आपने y का value है 0 यहां पर x का value 3 और y का value क्या है आपका 1 यहां पर x का value है 1 और y का value है 2 यहां पर थोला द्यांट से लिखना क्योंकि ordered pair लिखने में पहला point x का लिख जिए जिसको हम कहते है आप सी साब क्या हम बोलते हैं इसको आप सी साब और y के value को हम बोलते है और दीनेक क्या हम बोलते हैं और दीनेक हमें linear equation के बाद class 9 में coordinate geometry पढ़ना है तो आपको यह terms याद होना चाहिए this is called ordered pair इसको हम क्या बोलते है ordered pair ordered pair एक्स और y यहां ordered pair पेर मतलब दो number हो गया x का जो coordinators को हम x सब होते हैं y बारे को हम coordinate बोलते हैं तो यहां क्या होगा इसी तरह से 3 और 1 होगा और यहां क्या हो तो 1 और 2 तो आपको यह पता चल रहा है यहां 2-3 जी यार रखते हैं एक बात तो यह पता चला कि अगर अरफार आपको डूसस्ता वेल्यों 5 लेते हैं तो आपको y का बेंट्री मोविण लेता है अगर्ट फैल कि surgeon ची पी क्तिंडशों से खिते होता क्या है कि हम इसक्वरशन से 예शर तो तेर नेWeek, ind миллиkaन लेकिन कभि कभि हम यह बेंदि क्या एक मैं. आप्जेक्टिव पुर्शन देता हूँ पुर्शन में पूछ रहा हूँ क्या ये पॉइंट इस पर लाइफ करेगा हमेशा याद रगना अगर ये पॉइंट को हम ग्राफ पर बनाते हैं तो इस ट्रेट लाइन देता है जैसा कि अभी आपको मैंने एक लाइन बना के दिखाया और हम इसके लिए ग्राफ भी बनाएए तो मैं आपसे कहूंगा कि आप ग्राफ का पेपर भी अप्टे पास लेकर करके बैखो को कि अभी हम तो ग्राफ बनाने बाले हैं अब देखो सबसे पहले मैंने ये पॉंट दिया है और मैं आपसे कहा ना चाता हूं कि क्या ये पॉंट इस line पे इस equation को satisfy करता है word याद रखना satisfy करता है तो हम यह दो वेल्यू को इसके जिवा put करके देखते हैं देखें या, x के जिए हमने 15 यह थी है, 2 है और y के जिए हमने minus 5 देखें तो आप देखो 15, minus 5 के जिए क्या होगा 10 और यह 15 minus 5 क्या होगा 5 आप देख रहा हो कि LHS में हमने x और y के values को put किया और answer हमना क्या मिल रहा है? RHS, यानि कि यह equation, यह point correct है, तो भाई आपने ऐसा point नहीं लिया अब एक दूसरी और बहुत important बाद है कि यह जो हमने number लिया था बच्चे हम इसा confused होते हैं कि सर हम number कौन सा ले? आपको 012 ले लिये पर हम कौन सा number ले? क्योंकि आपको लगता है कि सर 012 लिया है का हम भी 012 ले? लेकिन हरे की question में ऐसा नहीं है कि आपके 012 value ले लेने से वो value fractional number ना मिले तो हमें क्या चाहिए? हमेसा याद रखना कि number एक graph पे generally 8-10 line हम 8-10 cm के division पे रखते हैं तो number ज्यादा से ज्यादा एक का 6-7 ऐसा आए और दूसरे का negative में भी minus 5 minus 6 जैसा है जीरो लेना ज्यादा आसा होता है क्योंकि जब भी आप 0 लोगे तो वो किसी नों किसी access पे उसके point बन रहा हो तो आपको सबसे पहले क्या करना है यह important part था और मैं चाहता था कि इस question में independent dependent से आपको familiar होना है दूसरा अलग-अलग different values लेके आपको सब्सक्राइब में उतारिए और उतारने के बाद फिर हम आ गया है तो पॉस अब बात करते हैं linear question में कैसे graph का point plotting होता है अच्छा यह graph वह पर सभी बच्चों के लिए मेरे लिए बहुत confusing था graph क्योंकि जब मैं graph बनाता था उस वक्लास 10th में यह seven marks carry करता था और मैं यह number जो assume करने वाला part मेरे लिए बहुत difficult मेरे बड़े लिए बहुत धंग से मुझे समझाया but I was unable to follow in at that time बहुत मुस्किल होता था कि मैं number कौन सान हूं क्या लूं बहुत confusion था तो मैंने आपको बताया कि आप कोई भी number लोग और ऐसा number लोग जिससे कि जो independent quantity का जो आप value ले रहे हो उससे dependent जो पिछले question में एक्स था वह आपको अच्छा number मिले बता point plot कर सके हम बात करेंगे graph के बारे में तो this is the graph आपकी graph में सबसे पहला काम होता है यह है horizontal line जिसको हम कहते है x-axis क्या हम बतने हैं इसको x-axis और मैंने इसको बोला था abscisa यह हमारा y-axis जो है vertical line और हमने इसको बोला है ordinate क्या हमने बोला है ordinate आपको मैं बताओ this is a plane यह क्या है plane है और इस plane में हमने एक horizontal line draw किया यह horizontal line draw किया कि यह दो half plane में बढ़ दिया यह क्या है दो half plane है और यह दोनों plane अलग है फिर हमने यह y-axis लिया vertical line यह भी क्या किया दो half plane में बाट दिया लेकिन total यहां पे 4 plane का part बचा है और इन 4 को हम कहते है quadrant इन 4 part को हम क्या दोते है quadrant तो यह है हमारा first quadrant इसको हम क्या दोते है पॉस्ट quadrant इसे हम कहते है second quadrant और इसे हम कहते है third quadrant इसे हम कहते है fourth quadrant आप यह काम कर सकते हो जैसे घरी दूब में दिखता हूं तो घरी में लिखता है हमें कि 12, 1, 2 यह direction क्या है हमारा? यह हमारा clockwise है लेकिन हम नहीं क्या क्या यहां से anti-clockwise हम कहते है 1, 2, 3, 4 तो यह चार quadrant इसे बाटा है अब और दी confusion हम दूब कर गए है यह जिस point पे दोनों access मिलता है उस point को हम बोलते है horizon क्या हम बोलते है उसको horizon यह जो horizon का point है यह जो 00 है वो horizon है जहां पे दोनों access एक दूस्य को मिलता है तो एक बात आप भ्यान रपना है यह जो आपका zero है वो पहला zero है और पहला zero कौन से access का है? X का पहला zero आपका x access का है इसको हम capital letter में x लिखते हैं और इसको x 10 लिखते हैं और zero हो गया आपका horizon अच्छा zero क्या करता है? एक access को दो बाते है दो बाते हैं मतब एक side में positive और एक side में negative तो towards x 0 से जब हम x की तरफ आते हैं तो यह positive number होता है 1,2,3,4,5 इस तरह से आप division करोगे और positive number लिखोगे नहीं जब 0 से हम x 10 की तरफ जाते हैं तो हम लिखेंगे minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7 और यह हमारा dot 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 होता है तो x axis के लिए तो हमें clear है कि हमारा result पे 0 जो था वो है और बाती अगर positive or a side में negative लेकिर y axis में क्या यही करेंगे? अनुमार लगाओ कि अगर y का 0 यह है तो towards y हम positive जाहेंगे नहीं जाहेंगे? क्या लग रहा है हमे? positive या negative? या या एक ताम यवराज द्यान पटना तुमारे लिए लीडियो है and I'm asking the question बोलो यवराज किन सुख? बताना होगा तुमको क्या हो गए? 1,2,3,4,5,6,7 इस तरह से और इसी तरह से इस horizon को में विता रहा हूँ तो आप इस horizon को लिखने जिए आपके copy पे यह होगा minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5 और यह होगा dot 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 clear it? सबसे पाला काम यही था कि यह graph बनाने के लिए हमें दोनों axis को मिताना है horizon पे और यहां 4 quadrant बन रहा है अब हम बात करते हैं किसी order में हमने यह 3 point लिए पता है हमने यह 3 point लिए था और यह 3 point हम यह बताने के लिए लिए थे कि यह 3 point एक line बनाएगा एक straight line बनाएगा क्योंकि linear representing two area में एक equation से straight line बनेगा पक्का बनेगा चाहे 10 point निकाल लो चाहे 100 point निकाल लो चाहे 2 point निकाल लो लेकिन हमेशा एक ही line बनेगा एक straight line बनेगा अब हम बात परते ही इसके बारे में 5 और 0 के बारे हैं तो हमें कोई idea नहीं किल रहे 5 0 को कैसे बनाए अचा हमें यह तो पता है न यह एक्स क्या है 5 और Y क्या है 0 तो पहला काम X को दूड़ो कहा है X का 5 यहां है अचा X के 5 से जो रस्ते जाएंगे न बो देखो उपर की करफ लाइन जाएगा नीचे की तरफ लाइन जाएगा और यह वाले 4 लाइन जाएगे K1 और K1 इस 5 से मिलने वाले लाइन यही है यह एक्सस पर जाड़ा और यह इसका वर्डिकल जाड़ा है अब वाई का 0 कहा है आप देखो ज्यान से तो आप देखोंगे यह पॉइंट आपका 5 और 0 है क्योंकि इधर तो जाना नहीं है तो यह 5 0 क्या हो गया प्यूंट ऑन X AXES X और 0 होगा यादि 5 0 हो सकता है Minus 2 0 हो सकता है 1 0 हो सकता है है ना और हमारा पूरीजिन है को 0 0 भी हो सकता है और यह क्या होगा X AXES तो ऐसे ही मैं आगर बोल दिया तो यह तिस AXES पर होगा Y का कोडिनेट 0 है चुन्युक्त होगा खोनू कोईट हो एकिन दी दमतने ही क्या पत्री तो क्या है क्या क्या है वालानि है इस पॉइंट से बस यही चार रस्ते हैं इधर जाना और इधर जाना तो यह वाई का जो बन है उस वाधे लाइन से हम यहां मिला उत्री और और यह पॉइंट ऑड़ एक पहला पॉइंट यह था तो ग्राफ पेपर में यह लाइन को ड्रॉ नहीं करते हैं बस समझने के लिए मिल गए हैं कि 1 का और 3 का जो पर्पेंटिकुलर लाइन के 2 पॉइंट से जाना है वहीं पे जो मिल रहा है मैंने आपको बताया कि लिनियर इक्रेशन इसुगेर में मीनिमम दोंगे मैं आपको होता हूं 3 लेने को तो दो पॉइंट लेने को तो दो पॉइंट को अगर इसको अमें लंबा खीष्णा होगा और वह लंबे लाइन के ऊपर जितने भी पॉइंट है वो उस इक्वेशन के प्रिश्ण गर्णा है अब हम देखते हैं कि तीसरा पॉइंट के उसे स्ट्रेट लाइन के आएगा जैसे कि आहां के अपने ग्राप बनाया मैनुवली पेपर पे नहीं है तो जो डिफरेंस है तो थुर्ण जादा और कम हो सकता है तो थुर्ण इस्ट्रेट लाइन में भी करें पर तीसरा पॉइंट है वन तू एक्स का है वन और वाई का है तो हम क्या देख रहे हैं यहां पर कि यह पॉइंट भी इसके साथ मिल रहा है ठीक है और उसके बाल एक्स यहां पर लग बग यहां आप देखोगे कि यह इस तरह से इस लाइन में अगर एरो नहीं मनाओगे ना बहुत बढ़ी घंकी होगा मुझे याद है रोशन जादवपोर इनर्जिती में भी वह पढ़ रहा है और उसका आधा नंबर पढ़ा था के वर इस एरो के कारूँ तो यह जो है दोनों अगर जो नहीं रहेगा तो आपके नंबर कट जाएंगे तो यहां पर यह जो है ना 2.5 पर यह एकसे पर कट रहा है तो अगर आपसे एक पुछन पुछता है कभी ही कि y-intercept क्या है y-intercept निकालो find करो y-intercept इसका मतलब हुआ कि y-access पर यह किस point पे कट रहा है तो आपके पर दो त आपके आपका 0 प्लस 2y is equal to 5 तो y is equal to 5 by 2 यह हो गया आपका y-intercept similarly अगर पुछता question में x-intercept तो यह point को हम क्या बोलते x-intercept क्या हम बोलते x-intercept क्या हम बोलते x-intercept पे y-0 है तो जब भी कोई भी point किसी x-s पे हो तो हम उस point को intercept के हैंगे x-intercept और y-intercept यहां तक clear हुआ तो आप इसको लिखो इसको ध्यान दो मैं अभी और point plot करने के बारे बताऊंगा लेकिन उसके पहले फिर से एक बारी क्यात लेते हैं हमारी यह तीन वैल्यूज दे लिए equation in two variable के हम ने यह तीनों वैल्यों को उठकिया तो अब किसी की ज़रुड़त नहीं परती तुछने की कि सही है या गलत है क्योंकि अगर यह गलत होता तो मुझे पता है यह तीनों को linear नहीं बनता अगर को linear है मतलब मैं विल्कुल सही हूँ लेकिन हाँ प्लोट करना अभी हमें अभी और सिखना पाटा है यहीं कि हम सिखेंगे प्लोट करना तो मैं चाहूँगा आप सभी को एक ग्राफ पेपर जेरोर्ड लो और उस डाफ पेपर अपन करो तो ओपन करने के पाद प्लॉट करने का एक और नया परिका सिखाता हूँ, खिक है, और सिखाता हूँ, हमने बना लिया है y-axis और x-axis, अब 4-quadrant में हम इच्छी ज़िए और ग्यान रखें, प्लस और प्लस, यहीं एक्स भी पोजेटिव और y भी पोजेटिव, आप देखो, कि अगर हम x वाले से यहाँ उपर में लाई लेगें, और y वाले का यह वाला लाई इस पोइंट में मिला, इसका कोडिनेट होगा 4 और 6, x का हमेशा एलिमेंट तो या नंबर को पहले लिगे यहाँ पोजेटिव हैं, तो फॉस्ट कोडिनेट में उसका पोइंट प्लॉट होगा, क्लियर, दूसरा, यह निगेटिव है, यह एक्स जो है वो निगेटिव है, और y जो है वो पोजेटिव है, तो यह हमेशा याद रणना कि अगर मैने बुला, कि माइनस 3 और 5 किस कोडि करेंगे, तो आपको यह याद रख लेना है, देख करके कि अगर अगर एक्स नीगेटिव है तो नंबर देख करके भी हम ये साइन माइनस प्लस को हम बता सकते हैं कि वह सेकंड में फोर्ट क्या है हमारा एक्स पोजेटिव है तो इस तरह से हम प्लाट करेंगे अभी उनको अम्रेशल बता रहते हैं कि सराक्तिव वीडियो में ये जरूर एड़ कीजेगा कि डिस्तेंस ऑफ ऑपोइट फ्रम देट्व एक्स कि दोनों एक्स से डिस्तेंस क्या है तो जैसे बांतों ये क्या है पॉर रिखेज दोनेट ऑपोर पॉर और इक्स का कोडिट एप सीछ बढ़ाते हैं वो को और है हरा य का सिक्स है तो ये पींट एकस एकस से कितना दूलिए है, देखो याँ, एक दो, तीन और चार, पांच, छे, यानि कि आप देखो, तो ये पॉइंट एकस से एक दो, तीन, चार, पांच, छे, यानि कि 6 यूनित का डिश्ठर से होचे, इसको 4 और 6, इसका डिश्ठर इस 6 यूनित, फ्रॉम, एकस एकस, अब य एकस से कितने डिश्ठर से है, 1, 2, 3, 4, एकस एकस, यानि आप सिंपल सा चीज है, एकस से डिश्ठर बोलना है, तो य का पॉर्टेट बोल दो, और य से डिश्ठर बोलना है, तो एकस का कोडिनेट बोल दो, यही है न, एक और बात, आपको लग रहा होगा जिस्टर यह फोले, यहां पे अगर माल लिया जाए, नमबर यह रहेगा, माइनस 6 और 5, तो हम को देंगे, यह एकसस से कितने का डिश्ठर से, यह पॉइंट का इसको हम क्यों मानते हैं, कैपितल पे लिखना चेहिए यह बीख, तो माइनस 6 और 5 क्यों है, गो एकसस से कितना दूर है, तो हम क्या बोलेंगे, माइनस 6 यूनित, बिलकूल नहीं, डिश्ठर इस और वेल फुजटिव, तो हम च्की यूनित बोलेंगे, माइनस यह नहीं बुलेंगे, याद रगना, अच्छा साथ में कुछ चीज़ ओर नहीं बता हूँ, जो अब्जेक्टिफ वर्षिंट के लिए होता है, तो मैं चाहता हूँ कि इस नीचे वाले पार्ट को निटा दो, और आपको बता हूँ, यह देख लीजेगा, four quadrant plus minus, हम यह बात कर रहे हैं, कुछ चीज़ के बार में आपको धिलाम रहना है, equation of x-axis, कोई दिखते हैं, y is equal to 0, देखो, x-axis पे y क्या होता है, 0, x तक चाहा है क्यों कोई भी बदल जाया है, बर y तक यह बदल 0, अब इसी तरह से हम बोलेंगे, equation of y-axis, क्या होगा, x is equal to 0, यह भी क्लिय है, तो यह दो हो याद कर लेना, equation of x-axis, y is equal to 0, और equation of y-axis is, x is equal to 0, अचाब मान दिया है, आपको अब बोल रहे है, x is equal to 3, और बोल रहे है, इसका ग्राफ बनाओ, तो आप बताओ, किल्सु, मैं आपसे आवाज सुना चाहता हूं, तो रहा ओडियो बढ़ाते बहना, सुना है, तो y का value क्या होगा, dependent, dependent, dependent तो पताई नहीं चला ना, हमने तो कोई नमबर बताओ, कुछ बताओ, clear करो, x अगर दिनो यह तो y क्या होगा, बिल्कुल 1 नहीं, कुछ भी होगा, हमने कहा कुछ लिंग दिया है, तो x अगर 0 है, यह x अगर 3 है, तो y तो बताई नहीं है, कै कैसे बता सकते हो, तो y क्या होगा, कुछ भी होगा, ।क्ष भी होसकता है, x अगर 3 है, तो y क्या होगा, कुछ भी, कुछ भी मतलब कुछ भी, मिरी तृट इस रंदे सुरूभी, उसके बाद से हमने सिकھना सुर्वी तो यहां पर देखो, अगर x is equal to 3 है, तो y क्या होगा, कुछ भी तो यह होगी राप्तर कुछ भी लिए इस लाइन इस पैरलल तो य-axis if x is equal to constant x3 है मतलब जाय है x constant है तो यह क्या होगा line parallel to y-axis तो इसी तरह से दूस्ता question है अगर y is equal to 5 है तो x का value क्या होगा तो इसो y is equal to 5 है कुछ भी चलो ठीक है कुछ भी तो अगर y 5 है तो x कुछ भी तो y तो 5 है और यह line क्यों होगा हमारे पास पूरा समय जिक जक को हटाना चाहता तो यह हो गया हमारा y is equal to 5 है और x का यहां के कोई भी value ले सकते हो कि इस point पे अगर इस coordinate के बारे बात करें इस coordinate अलगलग change करें तो अलगलग coordinate है यहां से हम ने लिया तो x का मैंनस 4 और 5 अगर आपने यहां पे लिया तो यह हो गया मैंनस 10 और 5 x है मैंनस 10 और 5 तो आप देख रहे हो यहां पे इसके लिए क्या को लोगे line parallel to x axis clear work तो मैं चाहता हूं कि आपको मैं कुछ question और आप से मैं कुछ हूँ कि वह किस प्वेजेंट में होगा और ग्राफ बनाके आप मुझे उसमें plot करके दोगे तो यह आपका होंपक होने वाला है और मैं चाहता हूं कि आप जो एक है उस एक पे अगर कोई भी पॉइंट जीरो है तो अगर एक्स जीरो है तो एक्स अक्स पर क्लियर है तो कुछ प्रश्चन देजेता हूं करें पॉस और यह आपका क्वर्श्चन तो आप इस प्रस्चन को अलाम से उतार लो यह अप सब्मिट कर सकते हो सब्मिट करोगे सब्मिट करके मुझे बेंगा यह बेजूंगा जम्मिट होगा मैं देख लूगा ठीक है तो इसको आप देख लोगे-चली हम बात करते हैं एक question है, x is equal to 5, तो मैंने आपको बताय रहा था कि अगर x का value constant है, अभी खिंसुक ने कितना अच्छा है किया था है, मैंने बता है, x अगर 5 है तो y क्या, तो लग कुछ भी, तो y अगर कुछ भी, मतलब line जाओगा, parallel to y axis, यनि आपका graph ये है, और 1, 2, 3, 4, 5, तो ये जो आपक नहीं भूलना, क्योंकि ये जो arrow है, वो arrow देना, रोशन भूल गया था, मेरा बहुत ही प्यारा student है, जादो पर युनिवर्सिटी में, 920 rank लाके अभी वो पढ़ रहा है, अभी वो 4th semester के student है, ठीक है, 4th या, 4th हो, तो रोशन जब भी वीडियो देके था, तो he will remember, क्योंकि मैंने उसको एक दो नहीं पुले, 9 वस, कमसे कब 9 से 10 वस पढ़ा है, 8, 9 वस, तो ये देखो, कि ये लाइन कभी भी नहीं भूलना, जरूर देना arrow में, ये हो गया, x is equal to 5, तो आप जानते हूँ कि अगर x is equal to minus 3 है, तो minus 2 जीरो पी दर होता है, तो ये हो गया आपका, minus 3, त अगर मालों, y का value नहीं है दिया हुआ है, कि y plus 7 is equal to 0, तो y क्या होगा, minus 7, अचा, ये question पूछने वादि है, कि हम किनसुक से पूछ सकते हैं, कि किनसुक, y का value minus 7 है, मतब एक्स का, अगर y का value minus 7 है, मतब एक्स का, क्या होगा value, कुछी भी, तो चलो, ये y is equal to minus 7 है, तो x क्य तो minus 0 के नीचे होगा, 4, 5, 6, 7, तो ये है आपका, अगर minus 7, तो ये line होगया, y is equal to minus 7, तो exercise 8, एक का पहला question देखना, एक question है, गोल रहा है, draw the graph of equation, y is equal to 3x, question गोल रहा है, कि y is equal to 3x, तो आप graph में बनाओ, इसका आप graph draw करो, तो मैं इसको मिटा देखना हूँ, तो आप इसक अप जो है, note करो, देख लो, 8a का question दा है, ये सब, मिटा दो, चली, सबसे पहला काम, linear equation to variable तो solve करें कि लिए, जो पहला है step है, वो क्या है भई, विष्टिट 1 क्या है, विष्टिट 1 क्या है, विष्टिट 1 है, dependent और independent को अलग करना, dependent quantity, and independent को अलग करना, तो आप यहाँ देखो कि 3x और y उन्हों अलग-अलग है, तो आप यहाँ देख रहे हो कि y क्या है, dependent है या independent है, तो जो complex formula होता है, उसको आप गुलते है, independent, independent, और independent के ही value को assume करते हैं, मतलब x के value को ही आप मालोगे, और y है आपका dependent, तो हम क्या करते हैं, यहाँ यह table देख जैसा कि आपको मैंने बताया था, और इस table में मैंने बुला करते हैं, तो 3 point लेना है, और हमारे पास जो independent के पो x है, तो हम x का अलग-गलत 3 value देखते हैं, इस x is required to, क्या लेकिए उसे फोलोग कोई number? 5 ले लेते हैं, तो y का value हो गया, 3 into x, यहीं 3 into 5, यहीं 3, 15, तो मैं इक बात आपको जोड देंके बताना चाहता हूं कि इतना बड़ा number 9 आए, कोसीज करना है कि number 10 से छोटा है, 7 आए, 8 आए, ऐसा number लेना है, तो मैं आपको यह ब आपको बड़ा number आ रहा है, इससे छोटा ले लेते हैं, हालाके अगर 15 बनाना है, तो हमको पहले से यह सोच के रखना होगा, कि y को 15 तक लिखना है, तो चलेगा, कोई दिकत लिए, हम आगे बते हैं, अब हम x का value क्या ले ले बोलो? 2 लेते हैं, तो y का value हो गया, 3 into 2, यहीं values को इसमें लिखना है, x अगर 5 है, तो y है, 3, x अगर 2 है, तो y है, 6, x अगर 1 है, तो y है, 3, order pair में मुझे बताना, मैं कहीं कि गलती करूँगा, तो please मूत या दिलाना, कि मैंने गलती किया है, क्योंकि गलती मुँष्से बहुत जाता होती है, तो क्या है, सही है, यह सही है यह क्या है X और यह क्या है Y तो यह X का बैंक है 5 और पहला नंबर क्या होना अच्छी है X और यहां क्या है 15 तेनी मैं गलत हूँ, तो भाई गलत नहीं इतना है , और आपको वीडियो बना रहे हो sir तो गलत निखो गए तो कितनी बली घ्लती हो जाएगी कोई सब्सक्रिप्शन नहीं दिलेगा कोई लाइक नहीं कि लेंगे इवेंट के हम लोग दो अच्छा बढ़ाते हैं नहीं दो आने बच्चे कुंगटर कर दिये तो यहां नहीं है तो यहां भी यह दीन पॉइंट हो गया और इन्हों नहीं कहा था क्वेश्चन में कि ज्रॉ इसका मतलब कि हमें second, third, and fourth quadrant की जरूरत ही नहीं है यहनी कि हमें इसलफ जरूरत है सभी पोrando है तो हमें इसलफ जरूरत है कि कि फॉर्स्ट quadrant नहीं है और एक्स्टा मेक्सिमम है 5, 1, 2, 3, 4, 5, अब यहांगे वो पहला point कौनसे है 5, 50, एक्स्टा 5 और वाईका 50, यह होगया 5 और 50, एक्स्टा 2 और वाईका 6, यह होगयाँ हमारा point, तो यह हो गया हमारा य इक चीज ती जो मैं आपको नहीं बताया हूं मैं चाहता था कि यह आपको बना के बताऊं तो मैं बताना चाहता हूं क्वशिंग करा एगर y 6 हो इफ y is equal to 6 तो x क्या होगा तो हम क्या करेंगे y 6 के पास से बिजाड़ेंगे और यह point आए तो y अगर 6 है तो x क्या है तो यह नहीं बोल सकता है अगर y 9 हो 7 8 9 तो x क्या होगा यह point यह होगा 3 और 9 तो x क्या होगा 3 अगर y 9 है तो x क्या हो जाएगा 3 और order पे अरोगा आपका 3 और 9 तो आपको ग्राप से ही चेक करना है और यह हमने जो बनाया वो हम इसको चेंज करेंगी हम ले आएंगे वहीं इंटरैक की बोर्ट हम उसमें ग्राप भी करेंगे बट एस कोविद 19 के सिकार हम सब लोग है आप भर बैटे हो तो हम चाहते हैं कि आपको जरूर प्लास मिले तो हम लोग बिल्कुल अर्जेंटी यह स्टार्ट किया है मैं चाहता हूं कि यह आप में डाउन करो और एक्सरसाइज एट है आप जरूर बना लो एट है कि कोई भी कुश्च्च में डाउन है आप कमेंट करो आप मुझे भेजो मैं आपको सॉलिशन देता हूं ओके और अगरी वेस्ट